हेलो व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब ठीक होंगे और मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। सो आज का व्लॉग मैंने यहाँ से स्टार्ट कर लिया। उठने के बाद मैं बना रही थी नाश्ता, तो मैं आज नाश्ते में बना रही हूँ आलू के पराठे, वो भी किंज़ा की स्पेशल फरमाइश पे बन रहे हैं। पहले भी मैं जो है आलू के पराठों की रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर कर चुकी हूँ और जिन लोगों ने नहीं देखी वो मेरे चैनल पे जाएं, रेसिपी सर्च करें और जाके देख लें, या डिस्क्रिप्शन पे मैं उसका लिंक जो है वो अटैच कर दूँगी। प्लस बहुत ही सिंपल से आपको पता है कि आलू की रेसिपी होती है मेरी, उसमें मैं ज़्यादा कुछ नहीं डालती, बस नॉर्मल मसाले होते हैं। प्लस अगर आप लोग कुछ ऐड करना चाहें अलग से तो आप ऐड कर सकते हो, बट इस तरीके से आप देख लो मैंने फटाफट से इसको बेल लिया और इस तरीके से ये जो आलू का बैटर मैंने रेडी किया हुआ था वो बैटर मैं लगा रही हूँ इस पर। ये लगाने के बाद मैंने इसे हाफ फोल्ड कर लिया। इसे डी साइज़ पराठा भी कह सकते हो आप आलू का, या अगर आप चाहो तो इसे आप राउंड भी बना सकते हो, बट ये मेरे लिए ज़्यादा कन्वीनियंट होता है क्योंकि किंज़ा जो है वो इतना ही खाती है। गैस नहीं आ रही, विंटर से पहले भी गैस नहीं आ रही थी, पर विंटर पे तो स्पेशली आप लोगों को पता है कि गैस नहीं होती, तो इसलिए सिलेंडर पे मुझे इसे कुक करना पड़ेगा। और ये मैंने डाल दिया तवे पे पराठा। अब ये आप देख सकते हो पराठे की शक्ल, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। और ये रहे मेरे दोनों <laughs> क्यूटी पाइस, और इनको मैंने दे दिया है आज काम क्योंकि मुझे आलू मटर गाजर की सब्ज़ी बहुत पसंद है, तो आज वो हम सब्ज़ी बनाने वाले हैं। और साथ में मुझे इन दोनों को बिज़ी भी रखना था थोड़ी देर के लिए ताकि बिज़ी हो जाएं। और ये कुछ मटर मैंने इनसे लेके यहाँ पे बॉईल करने के लिए रख दिए थे, बट अनफॉर्चुनेटली गैस नहीं आ रही थी तो मुझे वेट करना पड़ा। और ये हमारा मज़ेदार सा आलू का पराठा रेडी हो गया। सो अब हम इसे कट कर लेते हैं क्योंकि मैं किंज़ा छोटी है और उसको पीसेस के हिसाब से ही मैं देती हूँ कट करके पराठा। आप लोगों को जिस तरीके से कन्वीनियंट लगे आप लोग उस तरीके से खा सकते हो, it's totally up to you guys. और मैं इसके साथ किंज़ा को केचप देती हूँ because Kinza don't like chutney and all things. जैसे हर किसी का बच्चा डिफरेंट होता है, you know guys. और ये छोटी छोटी चीज़ें जो होती हैं आपकी प्रेजेंटिंग, ये जब आप खाना अपने बच्चों को देते हो थोड़ा सा प्रेजेंटेबल उसमें आपने जो है ना एफ़र्ट्स दिखाने प्रेजेंटिंग में अपने खाने के, ताकि बच्चे का और दिल करे खाने का, और ऐसी चीज़ें बच्चों को अट्रैक्ट करती हैं। ठीक है, सो ये हो गया किंज़ा का नाश्ता और ये हो गया मेरा सेकंड पराठा। और इसमें मैं ऐड करने वाली हूँ ये अचार आप देख सकते हो, ये अचार बहुत यम्मी और मुझे जो है वो मैंगो पिकल्स बहुत ज़्यादा पसंद है। तो मैं लाज़मी आलू के पराठे के साथ मैंगो पिकल्स जो है वो खाती हूँ। और आप चटनी के साथ भी इसे खा सकते हो, बट आज ये थोड़ा सा डिफरेंट था नाश्ता। ठीक है, आज हमने थोड़ा सा डिफरेंट नाश्ता कर लिया। अदरवाइज़ हम लोग हमेशा सेम ही नाश्ता करते हैं, लाइक पराठे, अंडे और क्रीम, लाइक you know. तो मैं जल्दी से इसे टेस्ट करती हूँ। आप देख सकते हो इसे कितना स्टीम आउट हो रहा है, बहुत हॉट है। सो सिंपल आलू मैश करके उसके अंदर सॉल्ट, टर्मरिक, ब्लैक पेपर मैंने ऐड किया है। उसके अलावा मैंने कुछ भी नहीं डाला और बहुत ही अच्छा टेस्ट है, नॉर्मल पराठे की तरह सुबह सुबह जल्दी से बन जाता है। अब मैं किंज़ा और अब्दुल कबीर के लिए जो है ना यहाँ पे चीकू वॉश कर रही हूँ। नाश्ते के बाद मैं थोड़ा सा इनको फ्रूट्स वगैरह भी देती हूँ। वैसे लोग नाश्ते से पहले ही खाते हैं फ्रूट्स, और मैं इनको बनाना जो है वो नाश्ते से पहले दे देती हूँ, बट नाश्ते के बाद भी मैंने हल्का फुल्का कुछ ना कुछ देती रहती हूँ फ्रूट्स में, ताकि इनका जो एपेटाइट है वो भी थोड़ा सा फुल रहे और ये मुझे कम तंग करें, क्योंकि बच्चे ज़्यादातर तभी तंग करते हैं जब तो उन्हें कोई मसला हो, लाइक फ़्लू हो रहा हो या कफ़ हो, फ़ीवर हो, ठीक है, या वो किसी पेन में हो, तब वो तंग करेंगे। अदरवाइज़ जब वो भूख उन्हें लगी हुई होगी वो तब तंग करेंगे आपको, वरना तो वो आपको तंग नहीं करेंगे। तो इसलिए मैं कुछ ना कुछ उन्हें टाइम टू टाइम जो है वो खाने के लिए देती रहती हूँ, ताकि उनका जो एपेटाइज़र है वो भी फुल रहे, प्लस उसके साथ साथ वो मुझे कम तंग करें और अपनी मस्तियों में लगे रहते हैं। खेलते खेलते ये फ्रूट्स खा भी लेते हैं आराम से, क्योंकि खाने के लिए तो प्रॉपर बिठाना पड़ता है इन दोनों को। सो अब मैं यहाँ पे जो है चीकू इस तरीके से कट कर रही हूँ और ये मैंने काफ़ी सारे कट कर लिए हैं। और अब मैं इसमें फ़ोक रखूँगी और इन लोगों को खिलाने की कोशिश करती हूँ, या ये लोग खुद ही खा लेते हैं क्योंकि इनकी ये फेवरेट है फ्रूट्स। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। आप ख़ुद भी खाया करें क्योंकि फ्रूट्स अल्लाह की नेमत है और आपको अल्लाह की हर नेमत का शुक्र अदा करना चाहिए। और सीज़नेबल फ्रूट्स जितने भी हों उनमें बहुत ज़्यादा विटामिन्स होते हैं, तो आप सीज़नेबल फ्रूट्स खाया करें हमेशा। और जिन लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, इस वीडियो को लाइक करें और बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा। और कमेंट करके लाज़मी बताया करें कि वीडियो में कितनी गलतियाँ की हैं मैंने, या मुझे कौन सा व्लॉग या कंटेंट न्यू जो है वो बनाना चाहिए। मैं आप सबके कमेंट्स रीड करती हूँ। सो कभी ऐसा हो जाता है कि कोई एक आध रह जाता है बट आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं अगर मेरे व्लॉग में कोई गलतियाँ हैं तो मैं उनको सुधारने की कोशिश करूँगी और नेक्स्ट टाइम इंशाअल्लाह ताला वो गलतियाँ नहीं करूँगी। सो अब मैंने यहाँ पे दो बिग साइज़ के पोटैटोज़ ले लिए हैं और आजकल पता नहीं क्यों इतने ज़्यादा मीठे आलू आ रहे हैं कि आलू खाने का दिल ही नहीं करता। बट ये जो आलू हैं ये मैंने पूछ कर लिए थे उन भाई से कि ये मीठे तो नहीं हैं तो उन्होंने कहा नहीं ये फीके हैं और ये थोड़े से ज़्यादा कॉस्टली हैं मीठे से। बट सालन में मीठे आलू मुझे बिल्कुल नहीं पसंद। ठीक है। Sweet potato it's another thing but सालन में नहीं अच्छे लगते बिल्कुल ऐसा लगता है सालन में चीनी डाल दी है बिल्कुल मीठा मीठा हो गया है। सो, और सर्दियों में आलू मटर गाजर is my one of the favourite you know so I love this. और हल्की फुल्की Sardiyan जो हैं यहाँ पर हो चुकी हैं और ये मैंने आलू कट करके जो है वो सोक कर लिए हैं वाटर में, क्योंकि आलू के अंदर जो बहुत ज़्यादा स्टार्च होता है, जैसे मैंने अपनी पहले वाली वीडियोस में भी आप लोग के साथ काफ़ी दफ़ा शेयर किया है कि आलू का जो स्टार्च होता है वो आप पकाने से पहले इसको भिगो कर रखेंगे तो ईज़िली निकल जाएगा, ठीक है। और ये मैंने कैरेट ले लिया, आप देख सकते हो सर्दियों में ही क्यों आलू मटर गाजर, वैसे गाजर तो अब आजकल ऑरेंज वाली भी हर मतलब सब्ज़ी वाले के पास इजीली अवेलेबल हो जाती है, बट मुझे रेड वाली गाजर अच्छी लगती है क्योंकि ऑरेंज वाली गाजर I guess उसके अंदर जूस नहीं होता और मैंने एक दो दफ़ा ट्राई किया उसका जूस बनाने का तो जूस बनता ही नहीं है क्योंकि उसके अंदर जूस होता ही नहीं है। सो मुझे रेड वाली गाजर बहुत अच्छी लगती है और ये स्पेशली सर्दियों के सीज़न में ही आपको मिलेगी क्योंकि इसका जो टाइम पीरियड है हार्वेस्टिंग का वो सर्दियों में ही होता है। सो ये फुल ऑफ न्यूट्रिशंस है और जिन लोगों को आई साइट का मसला है वो गाजर का जूस पिएँ ताकि उनकी आई साइट बेहतर हो और हर किसी के लिए दुआ क्या करें, अपने लिए ख़ुद के लिए भी दुआ करें, ठीक है। और मुझे अपनी दुआओं में याद रखें। तो इस तरीके से मैंने गाजर को जो है छील के अच्छे से वॉश कर लिया है, ठीक है। अब किंज़ा और अब्दुल कबीर ने जो मटर जो है ना पील ऑफ किए थे मेरे लिए, छोटे छोटे हाथों से मेहनत की थी, तो वो मटर भी <laughs> छिल चुके हैं। और आज मेरे बच्चों ने सुबह सुबह मेरे लिए बहुत काम किया है। वैसे तो खेलते ही रहते हैं, काम बढ़ाते हैं, पर आज इन लोगों ने बहुत ज़्यादा काम कर लिया है अपने हिसाब से। और ये रही मेरी गाजर, मैंने गाजर को भी इस तरीके से कट कर लिया है, ठीक है। आलू, मटर और गाजर, ठीक है। अब मैंने यहाँ पे जो है मैं अपनी सब्ज़ी बना रही हूँ। यहाँ पे मैंने ऑयल डाल लिया था थोड़ा सा पहले ही और उसके अंदर प्याज कट करके मैं इसको फ्राई कर रही हूँ हल्का सा ऑयल में। जैसे नॉर्मल कोई भी आप सालन बनाते हैं सेम एज़ इट इज़ मैं ये सालन उसी तरीके से बनाती हूँ। मसालों को जितना आप कम इस्तेमाल करेंगे, मिनिमम रखेंगे, उतना ही अच्छा टेस्ट आता है। कुछ लोग सोचते हैं ज़्यादा से ज़्यादा इंग्रेडिएंट्स या ज़्यादा स्पाइसेस ऐड करने से टेस्ट कुछ अलग हो जाता है। नहीं, टेस्ट ख़राब हो जाता है, क्योंकि हर सालन में या हर सब्ज़ी में एक जैसे मसाले नहीं डलते। कुछ लोग गरम मसाले डाल देते हैं, I don't know why. भाई गरम मसाला हर सब्ज़ी में नहीं डलता और मैं तो बिल्कुल भी नहीं ऐड करती, ठीक है। जितनी सिंपल आप अपनी सब्ज़ी रखोगे उतना ही ज़्यादा उसका टेस्ट आएगा। अच्छा जी जनाब, अब मेरी सब्ज़ी जो है वो मैंने दम पे रख दी है और अब मैं यहाँ पे गूंद रही हूँ आटा। जिन लोगों को आटा भी नहीं गूंदना आता, मैंने उनके लिए भी एक वीडियो बनाई थी, तो वो वो वीडियो देख सकते हैं मेरे चैनल पे जाके कि आटा आप किस तरीके से गूंद सकते हो। आटा गूंदने का सिंपल वे भी मैंने शेयर किया हुआ है आप लोग के साथ। और ये आप देख सकते हो, मुझे लगता है कि यहाँ पे स्टीम आउट हुआ है पतीले से, तो सब्ज़ी को हम चेक कर लेते हैं थोड़ा सा। और कुकिंग के साथ साथ मैं यहाँ पे एक न्यू कंटेंट भी शूट कर रही हूँ, उस पर भी मैं वर्किंग कर रही हूँ। और ये मेरी सब्ज़ी जो है वो बिल्कुल रेडी हो गई है और दोपहर के परफेक्ट टाइम पे। और ये हमने फ़ातिमा के लिए एक सरप्राइज़ केक जो है वो मंगवा लिया था और हम कर रहे हैं फ़ातिमा की बर्थडे।
Happy birthday to you, Fatma.
छोटी छोटी खुशियाँ ज़रूरी होती हैं। और अब मैं बनाने वाली हूँ फ्रूट कस्टर्ड, जो कि मेरे घर में सबको ही बहुत ज़्यादा पसंद है। सिंपल सा फ्रूट कस्टर्ड है और फ्रूट कस्टर्ड बनाने के लिए जो एक चीज़ बहुत ज़्यादा ज़रूरी है वो ये है कि आपने कस्टर्ड को ना थोड़ा सा लिक्विडी फॉर्म का रखना है, उसे हार्ड नहीं करना, लाइक बहुत गाढ़ा गाढ़ा नहीं बनाना है, पतला पतला कस्टर्ड बनाना है आपने उसके लिए, ताकि उसमें जो आप जितने भी फ्रूट्स वगैरह डालें वो अच्छे से मिक्स हो जाएं क्रीम के साथ। प्लस उसके अलावा जब आप क्रीम उसके अंदर ऐड करेंगे तो आपने लेयर्स लगानी है, ठीक है। और लेयर्स किस तरीके से लगानी है वो मैं पहले भी बता चुकी हूँ, प्लस इस वीडियो में भी आप लोग देख लीजिएगा कि किस तरीके से आपने लेयर लगानी है। कि सबसे पहले आपने इस तरीके से जो है वो छोटे छोटे पीसेस केक के मैंने स्क्वायर शेप में कट कर लिए हैं और मैं सबसे पहले एक केक की जो है बेस बना रही हूँ। इसमें प्लेन केक है, आप चाहें तो फ्रूट केक्स भी ले सकते हैं।
बट uh, मैंने यहाँ पे प्लेन केक लिया है क्योंकि मेरे बच्चों को फ्रूट केक नहीं पसंद, क्योंकि उसके अंदर जो फ्रूट्स होते हैं वो बहुत ज़्यादा हार्ड हुए हुए होते हैं, सो इसलिए। और इसके अंदर मैं ऐड कर रही हूँ सीजनेबल फ्रूट्स, जो जो मेरे पास अभी अवेलेबल हैं इस वक्त वो सारे फ्रूट्स मैं इसके अंदर ऐड कर रही हूँ एक एक करके। और ये ऑलमोस्ट जो आ, मेरा फ्रूट कस्टर्ड है वो इख्तिताम पे है। ठीक है, मैं इस तरीके से पाइनएप्पल कट करके इसके अंदर ऐड कर रही हूँ। टिन फ्रूट का जो सीरप सीरप होता है उसके अंदर वो मैं बिल्कुल भी ऐड नहीं करती हूँ। मैं पाइनएप्पल्स जब भी टिन से बाहर निकालती हूँ तो मैं पाइनएप्पल्स को एक दफ़ा नॉर्मल ड्रिंकिंग वाटर से वॉश कर लेती हूँ। उसके बाद मैंने पैट ड्राई करती हूँ। पैट ड्राई करने के बाद ही मैं अपने किसी भी कस्टर्ड पे या शेक्स में इस्तेमाल करती हूँ, ठीक है। और आप देख सकते हो कितना सिंपल फुल ऑफ विटामिन्स है ये, और बच्चे बहुत पसंद भी करते हैं जेली वाला फ्रूट कस्टर्ड। तो आप लोग भी अपने बच्चों को इस तरीके से बना कर दें ताकि वो न्यूट्रिशंस, विटामिन्स वगैरह भी लें और अच्छे से भरपूर दिल खोल कर खाया करें, ठीक है। और मैंने दो हमेशा ही दो कलर की डिफरेंट जेलीज़ बनाती हूँ मैं, कभी तीन भी बना लेती हूँ। डिफरेंट कलर्स क्या होते हैं, पॉपिंग कलर्स जो होते हैं वो बच्चों को बहुत ज़्यादा अट्रैक्ट करते हैं, ठीक है। तो अट्रैक्टेबल जितना आपका खाना प्रेजेंटेबल होगा बच्चों के लिए ठीक है, तो वो बच्चे उतना ज़्यादा से ज़्यादा खाएंगे। अक्सर ऐसा होता है, मैं देखती हूँ कि लोगों के बच्चे जो होते हैं वो खानों से भाग रहे होते हैं, खानों से भाग रहे होते हैं और वो खाना खाते नहीं हैं सही तरीके से। वो इसलिए नहीं खाते क्योंकि आप अपने बच्चों को जस्ट खाना जो है पोर आउट करके दे देते हो कि ये लो भाई खा लो, ठीक है। तो इस तरीके से नहीं करना चाहिए। मेरी वीडियो को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब लाजमी कीजिएगा व्यूअर्स, ठीक है। सो वैसे तो मैं अपना व्लॉग एंड करने वाली थी वहीं पर, बट फिर रात में मुझे थोड़ा सा और टाइम मिल गया कि मैं इस वैक्स मशीन की ये वार्मर किट है, इसका मैं अनबॉक्सिंग कर लूँ, ठीक है। तो मेरे पास थोड़ा सा और टाइम था और अब्दुल कबीर और किंज़ा सोच रहे थे, तो मैंने सोचा एक अनबॉक्सिंग वीडियो भी मैं बना लेती हूँ, अभी टाइम है। तो इसमें से निकले हैं फोर पैक्स ऑफ बीन्स और ये I guess 500 grams हैं, ठीक है। इसके ऊपर ग्रामेज मेंशन नहीं है और स्टिक्स थर्टी स्टिक्स हैं इसमें, प्लस उसके अलावा इसका एक यूज़र मैनुअल है जो कि एज़ यूजुअल हर बॉक्स के अंदर मौजूद होता है, ठीक है। इस यूज़र मैनुअल को आपने अच्छे से पढ़ना है क्योंकि मामला यहाँ पे है स्किन का, ठीक है। तो इसमें अक्सर मैंने लोगों के जो हैं वो बातें सुनी हैं कि मशीन हमने ऑर्डर की पर मशीन चली नहीं, या जो भी व्हाट्सएवर, ठीक है। तो इस मशीन की जो पैकेजिंग थी वो बहुत अच्छी थी, ठीक है। ये बहुत अच्छी पैकिंग में मुझे रिसीव हुआ है। प्लस उसके अलावा अब मैं इसको ओपन करने जा रही हूँ। Let's see इसमें से मशीन कैसे निकलती है। सो, ये रही मशीन, ठीक है। इसमें मुझे एक कॉर्ड अडॉप्टर दिया हुआ है जिसमें टू टू थ्री पिन्स हैं, ठीक है। ऐसा अक्सर नहीं होता, ठीक है, कि टू टू थ्री पिन्स वाले अडॉप्टर्स मिलें। इंशाअल्लाह ताला मैं बहुत जल्दी अपना ऑनलाइन बिज़नेस जो है वो स्टार्ट करने वाली हूँ, फिर उसका भी लिंक मैं अपने चैनल में जो है वो अटैच कर लूँगी, तो आप लोग जाके वहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। अभी तो मुझे आप लोगों की दुआओं की ज़रूरत है, ठीक है। उसमें कुछ इसी तरीके से प्रोडक्ट्स होंगे जो कि आप अवेल कर सकते हो थ्रू आउट द पाकिस्तान, ठीक है। सो आप देख सकते हो कितनी ही अच्छी पैकेजिंग में ये है, ठीक है। प्लस इसके अंदर अलग से ही एक एल्युमिनियम पॉट है। I'll show you guys after plug in के इसका क्या रिज़ल्ट होता है और जस्ट वॉच।
सो व्यूअर्स, आज तक के लिए इतना ही। मेरे चैनल को लाइक, कमेंट और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।